हेलो ट्रेडर्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं दो बेहतरीन स्टॉक जो हो सकता है आपके भी पोर्टफोलियो में हो। हम लोग डिस्कस करने वाले हैं LIC के बारे में और paytm के बारे में। हाल में ये दोनों स्टॉक stock market में लिस्ट हुए हैं और जब से लिस्ट हुए हैं उसके बाद से मैसिव करेक्शन दिखा चुके हैं। तो अगर आपके पास भी ये दोनों स्टॉक्स हैं तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बता दीजिएगा कि आपका एवरेज प्राइस क्या है। तो चलिए फटाफट से अब हम लोग अपनी एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग LIC के बारे में डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। LIC के बारे में मैंने पहले भी काफ़ी सारी वीडियोज़ बना रखी है और आपको ऑलरेडी बता रखा है कि सिक्स फोर्टी रुपीज़ से लेकर के सिक्स फिफ्टी रुपीज़ के बीच में हम लोग इस स्टॉक को बाय करने के बारे में प्लान कर रहे हैं और अभी के समय में आप इस स्टॉक में जो लो लगता हुआ देखे हो वो सिक्स फिफ्टी वन रुपीज़ का लो लगते हुए देख चुके हो। तो अब इसके बाद की स्ट्रेटेजी क्या है, आप एक चीज़ समझ के चलो कि LIC के स्टॉक को हम लोग इतने डिस्काउंटेड प्राइस पर क्यों उठाना चाह रहे हैं। आपने सुना होगा कि जो paytm का स्टॉक था उसकी वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा हाई थी, जिस वजह से वो आपको काफ़ी ज़्यादा करेक्ट होते हुए देखने को मिला था। लेकिन LIC के केस में ये सिचुएशन नहीं थी। LIC ने अपनी वैल्यूएशन को ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पर लिस्ट कराया था, लेकिन मार्केट में जो गिरावट है उसकी वजह से ये स्टॉक काफ़ी अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पर आपको देखने को मिल रहा है। और 650 के नीचे अगर ये स्टॉक स्लिप करता है तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर अगर डीआईएस के द्वारा माउंट किया जाएगा तभी इसको 650 के नीचे पुश करना पॉसिबल हो पाएगा। 650 के नीचे भी अगर ये स्टॉक जाता है तब मैं आपको आने वाले समय में बताऊंगा कि नीचे के किस लेवल पर आपको इसको एवरेज करना है। लेकिन सपोज यहाँ से अगर मार्केट वापस से ऊपर जाने लगता है और यहाँ से एक रिवर्सल साइन दिखा देता है तब आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट लेवल होगा और वो लेवल इंपॉर्टेंट है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का। वैसे तो अभी के समय में मैं यही कहूँगा कि 640 से 650 के रेंज में अगर ये आ जाता है तब आप थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करके चल सकते हो। और जिन लोगों ने यहाँ पर मतलब बाइंग बिल्कुल लिस्टिंग के समय ले रखी है, मतलब अपना आईपीओ होल्ड कर रहे हैं, उनके लिए भी सबसे बढ़िया पोजीशन यही है जहाँ पर वो लोग एवरेज करने के बारे में प्लान कर सकते हैं। एवरेज करने के बारे में भी एक चीज़ ध्यान रखिएगा, सपोज आपके पास 15 स्टॉक है तो एक बार में पूरे के पूरे 15 मत ले लीजिएगा। यहाँ पर आप चाहो तो नीचे के लेवल्स पर यहाँ पर 5 स्टॉक से लेकर के 10 स्टॉक के ही बीच में ही एवरेज करने के बारे में प्लान कीजिएगा, क्योंकि अगर फर्दर यहाँ से और गिरावट होती है तो हम लोग नीचे के लेवल्स पर एवरेज करने के बारे में इस स्टॉक को प्लान करेंगे। अब एवरेज करने के बारे में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि फंडामेंटली ये स्टॉक काफी ज्यादा स्ट्रांग है और जो इसकी फेयर वैल्यूएशन है उस पर ये स्टॉक ऑलरेडी एडजस्ट हो चुका है, लेकिन मार्केट के प्रेशर की वजह से ये लगातार फॉल करते जा रहा है। और मैं पर्सनली बताऊं तो मुझे LIC का स्टॉक काफी ज्यादा पसंद है और इस तरह के अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे जब ये मिल रहा है तो मैं इसको और भी ज्यादा ऐड करना चाहूंगा। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, जो लोग सेफ ट्रेडर्स हैं वो तभी एंट्री बनाइएगा जब ये आपको रिवर्सल दिखाना स्टार्ट करे। रिवर्सल दिखाना स्टार्ट करेगा तो आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज का। और मैंने आपके साथ ऑलरेडी LIC में एक डेट शेयर की थी और वो डेट थी सिक्सटीन्थ अगस्त की।
सिक्सटीन अगस्त के बाद से आपको LIC के स्टॉक में काफ़ी शानदार तेज़ी देखने को मिलने वाली है और इसके पीछे का लॉजिक मैं 16 अगस्त को जब वीडियो बनाऊंगा तब मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए रहिएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले स्टॉक की तरफ। अच्छा हाँ, LIC में एक चीज़ आपको और बता देता हूँ कि इस साल के एंड तक या अगले साल के जनवरी से लेकर के मार्च के बीच में हम लोग LIC के अंदर जो टारगेट एक्सपेक्ट करके चलेंगे वो ऑलमोस्ट तेरह सौ रुपये का टारगेट है। अब आप खुद समझ जाओ कि इतना एग्रेसिव टारगेट जब मैं सोच के बोल रहा हूँ तब इसके पीछे कुछ ना कुछ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लॉजिक होगा। तो इसलिए अगर LIC का स्टॉक भी आपके पास है तो इसको आप नीचे के लेवल्स पर एवरेज करने के बारे में प्लान कर सकते हो और यहाँ पर जब आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा तब ये स्टॉक आपको बताए हुए लेवल्स पर अपने आप कुछ महीनों के अंदर ही जाते हुए देखने को मिल जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले स्टॉक की तरफ और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जिनके पास भी paytm का स्टॉक है, जो लोग भी भारी गिरावट में इसको होल्ड कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही तगड़ी एनालिसिस में लेकर के आया हूँ। अब paytm का स्टॉक अभी के समय में आपको छह सौ तीस रुपये के पास देखने को मिल रहा होगा। अब ये दोनों के दोनों ही स्टॉक्स आपको 500 से 600 की रेंज में देखने को मिल रहे हैं और इसी वजह से मैं वीडियो के एंड में ये भी शेयर करूंगा कि इन दोनों स्टॉक्स में से आपको कौन सा स्टॉक पिक करना चाहिए। अभी के समय में paytm का जो प्राइस है वो सिक्स थर्टी रुपीज़ के पास में चल रहा है। अब जिन लोगों ने ऊपर से होल्डिंग बना रखी है उनको मैंने कई बार बताया है कि आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा करके लॉस बुक करके निकल जाना चाहिए। लेकिन अगर अभी भी आप नई पोजीशन बनाना चाहते हैं या अपनी पुरानी पोजीशंस पे भी एवरेज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझने की ज़रूरत है। अब वो इंपॉर्टेंट सी चीज़ यहाँ आपको क्लियरली मार्क की हुई दिखाई दे रही होगी। यहाँ पर दोस्तों हम लोग का जो paytm का स्टॉक है वो फाइव ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से लेकर के फाइव हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास में एक बेस फॉर्म करने की कोशिश कर रहा है। अब ये बेस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तो नहीं है क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर सिर्फ एक बार यहाँ पर सपोर्ट लिया गया है और एक बार यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश की गई है। इसके बाद से अभी के समय में स्टॉक हमें एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म करते हुए दिख रहा होगा। यहाँ पर आपके लिए जो ब्लू कलर की लाइन है ये एक तरह से रेजिस्टेंस का काम कर रही है और आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि इसका जो मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है कुछ इस टाइप का जिग जैग पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये निकल के आ रही है कि जो हमारी ब्लू कलर की रेजिस्टेंस लाइन है उसके ऊपर स्टॉक ने एक बार, यहाँ पर दो बार और अब यहाँ पर तीसरी बार स्ट्राइक करने की कोशिश की है। आप खुद सोचो कि किसी भी रेजिस्टेंस के ऊपर अगर बार बार स्टॉक स्ट्राइक करता है तो वो रेजिस्टेंस क्या होता है, कमज़ोर होता जाता है और स्टॉक वहाँ से एक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर सकता है। तो इसलिए अगर paytm का स्टॉक आपके पास है या नहीं भी है तो आप यहाँ पर एक बहुत शानदार रैली एंजॉय करने के बारे में प्लान कर सकते हो। और ये रैली आप क्यों एंजॉय करने के बारे में प्लान करोगे इसके पीछे का भी मैं लॉजिक आपके साथ शेयर कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप देखोगे तो एक डब्लू पैटर्न फॉर्म होते हुए आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर आपने देखा एक बार रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पर आकर के सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर आकर के रेजिस्टेंस लिया, then यहाँ पर आकर के सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर आकर के रेजिस्टेंस लिया एंड यहाँ पर आकर के सपोर्ट लिया। आपको ऊपर और नीचे दोनों जगह की रेजिस्टेंस और सपोर्ट लाइन देखने को समझ में आ गई होगी और अभी के समय में स्टॉक यहाँ पर है। अब एक चीज़ समझ के चलो, इतनी तगड़ी एनालिसिस आपको क्लियर और सिंपल तरीके से शायद ही किसी और चैनल पर मिलेगी, तो इसलिए बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना। अब यहाँ पर मैंने एक लेवल मार्क करके रखा है ग्रीन कलर का। ये लेवल ग्रीन कलर का इसलिए मार्क करके रखा है क्योंकि अगर इस लेवल को किसी भी वजह से paytm का स्टॉक क्रॉस करता है तब आपको यहाँ पर एक बाइंग की पोजीशन इनिशिएट करने के बारे में प्लान करना है। अब क्यों प्लान करना है और किस लेवल पर प्लान करना है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सेवन ट्वेंटी, सात सौ बीस रुपये का लेवल नोट करके रख लो। जैसे ही paytm का स्टॉक इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, आप लिख के ले लो, ये स्टॉक आपको आठ सौ अस्सी रुपये का टारगेट कुछ महीनों के अंदर ही दिखा देगा। हो सकता है कि आपको ये टारगेट एक से दो हफ्ते के अंदर ही देखने को मिल जाए, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और समझ के चलना कि अगर आपका स्टॉक सात सौ बीस रुपये के ऊपर निकल जाता है तो इसमें आपके लिए जो स्टॉप लॉस होने वाला है वो होने वाला है सिक्स हंड्रेड थर्टी रुपीज़ का। छः सौ तीस रुपये का आपको स्टॉप लॉस लगा करके चलना है। और ये उन लोगों के लिए है जो लोग स्पेशली स्विंग के बेसिस पर स्टॉक्स में एंट्री बनाना चाहते हैं। स्विंग के बेसिस पर जिन लोगों को भी एंट्री बनानी है उनके लिए जो बाइंग पोजीशन है वो है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी की। यहाँ पर स्टॉप लॉस देखोगे तो कितने पॉइंट्स का है, नाइन्टी पॉइंट्स का है स्टॉप लॉस, केवल और केवल नाइन्टी पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है। और टारगेट की बात करें तो टारगेट आपको यहाँ पर वन हंड्रेड सिक्सटी पॉइंट्स ऊपर का देखने को मिल रहा होगा। तो एक तरह से यहाँ पर आप देखोगे तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी काफ़ी शानदार निकल के आ रहा है। तो इसलिए स्विंग के पर्पज से आप यहाँ पर एंट्री बना सकते हो। लेकिन उन लोगों का क्या है जो लोग लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के पर्पज से इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं या जो लोग फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों जो लोग फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं उनके लिए ये गोल्डन लेवल हो सकता है। अब ये गोल्डन लेवल क्यों कह रहा हूँ ये भी समझने की कोशिश करो। अगर आप लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के पर्पज से स्टॉक में एंट्री बना रहे हो इस लेवल के ऊपर, ये चीज़ ध्यान रखना 720 ही हमारा की लेवल है, इसके अलावा कहीं पर एंट्री बनाने के बारे में मत प्लान करना। अगर 720 के ऊपर एंट्री बना रहे हो तो स्टॉप लॉस आपको कहाँ डाल के रखना है, इस लेवल पर 525 से लेकर के 515, मतलब आप ये मान के चल लो कि आपका 510 रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर 510 रुपये के नीचे आप स्लिप कर जाते हो तब आप इस स्टॉक में से एग्जिट प्लान कर लोगे। कब? जब 720 रुपये के ऊपर एंट्री बनाओगे तब। यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान रखना, कंडीशन क्या है आपकी कि आपको बाई कब करना है, 720 रुपये के ऊपर, उसके पहले बीच में कहीं आपको एंट्री नहीं बनानी है। डेली बेसिस पे आपका क्लोजिंग होना चाहिए 720 के ऊपर, तभी आपकी 510 रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए और यहाँ से आपका जो टारगेट होना चाहिए वो ऑलमोस्ट बारह सौ पंद्रह रुपये का टारगेट होना चाहिए। अब यहाँ पर आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि हम लोग रिस्क टू रिवॉर्ड के बेसिस पे भी और लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के पर्पज से भी टारगेट डिसाइड कर रहे हैं। अब रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो की मैंने बात कर ही ली है, तो यहाँ पर आपका रिस्क कितने का हो गया, दो सौ रुपये का, और यहाँ पर आपका प्रॉफिट कितने का हो गया, पाँच सौ रुपये का। तो more than one is to two का आपका यहाँ पर रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो है। लेकिन वहीं आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है कि सपोज यहाँ से स्टॉक वापस फॉल करते करते नीचे आने लगता है और ये हमारा जो की लेवल है, की लेवल आपका कौन सा है, 525 515। इस लेवल को भी अगर हम लोग ब्रेक करके और नीचे स्लिप करने लगते हैं तब इस स्टॉक में और भी मैसिव करेक्शन हो सकता है। ये चीज़ समझ के चलिएगा। ये मैसिव करेक्शन कब होगा, जब मार्केट में क्रैश जैसी सिचुएशन बन जाएगी। तो इसलिए आप अपने स्टॉप लॉसेस को चाहो तो अभी भी 525 से 515 रुपए के लेवल पर डाल करके चल सकते हो। मतलब इसके नीचे अगर 510 रुपए का लेवल किसी भी वजह से हम लोग paytm में ब्रेक कर देते हैं तब इस स्टॉक में आपको मैसिव करेक्शन देखने को मिल सकता है। ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने यहाँ पर एंट्री बनाई है। अब जिन लोगों ने ऊपर कहीं एंट्री बना रखी है तो उन लोगों के लिए कोई फ़ायदा ही नहीं स्टॉप लॉस लगाने का। लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो मैंने आपको की लेवल बताया है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। जैसे ही ये की लेवल ब्रेक होगा आपको इस स्टॉक में बहुत शानदार तेज़ी देखने को मिलने वाली है और हो सकता है कि paytm का स्टॉक आने वाले समय में आपको बहुत शानदार रिटर्न्स बना करके दे दे, क्योंकि अभी के समय में सारे स्टॉक्स में बहुत ज़बरदस्त पिटाई चल रही है। लेकिन आप इसके चार्ट पैटर्न को देख करके समझ गए होंगे कि paytm अभी भी साइडवेज में चल रहा है। इतनी भारी गिरावट में भी ये स्टॉक साइडवेज में चल रहा है। तो इस वजह से हो सकता है कि ये जो आप पैटर्न फॉर्म होते हुए देख रहे हो, यहाँ पर paytm अपना बेस फॉर्म करने की कोशिश कर रहा हो। अगर ये बेस सही होता है तब आपको यहाँ से बहुत अच्छा रिवर्सल देखने को मिलेगा और आपके पूरे जो लॉसेस हैं वो रिकवर हो सकते हैं। I hope आपको इस वीडियो में सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट बच गया है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।